कहा जाता है कि हिंदू धर्म में भगवान विष्णु को त्रिदेवों में स्थान प्राप्त है। गुरुवार के दिन की पूजा का बहुत विशेष महत्व है। ऐसा कहते हैं कि जो भक्त सच्चे हृदय से भगवान विष्णु जी की पूजा करता है तो उसके सभी कष्ट दूर होते हैं और पापों का नाश होता है। विवाह न होना, आर्थिक समस्या का होना और मानसिक शांति जैसी समस्याएं हैं, तो ऐसे में गुरुवार के दिन कुछ आसान से उपाय करें, इससे आपकी मनोकामना पूर्ण जरूर होगी। हिंदू धार्मिक ग्रंथों की मान्यताओं के अनुसार धरती पर बढ़ते पापों को खत्म करने के लिए भगवान खुद संसार में अवतार के रूप में प्रकट होते हैं। पर बहुत से लोग नहीं जानते हैं कि भगवान विष्णु की उत्पत्ति कैसे हुई। कोई कथा कहती है कि प्रभु ना तो कोई आदमी है और ना ही अंत। वह समय के पहले से उपस्थित थे और समय के बाद पर रहेंगे। पर इसी के साथ कई पुराने और कथाओं में प्रभु के जन्म और उत्पत्ति को लेकर कई कथाएं पढ़ने को मिलती है। और आज इस वीडियो में हम भगवान विष्णु के जन्म से जुड़ी कुछ इन कथाओं के बारे में बात करेंगे, तो इसको पूरा जरूर सुने। परंतु आगे बढ़ने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें और हमारे साथ बोले नारायण नारायण। आज हमारा त्योहार है, तो चलिए यहाँ पर हम करते हैं। शिवपुराण के अनुसार भगवान शिव नहीं विष्णु ओपन किया है। चिरकाल में भगवान सदाशिव और माता आदिशक्ति वार्तालाप कर रहे थे कि भगवान सदाशिव ने माता आदिशक्ति से कहा कि हे देवी, मैं चाहता हूं कि भूमंडल में दूसरा व्यक्ति हो। तब माता दुर्गा ने कहा, हे प्रभु, आपकी सोच में संशय कैसा? आप सृष्टि के पालनहार है, आपने सृष्टि की भलाई के लिए ऐसा सोचा होगा। उस समय भगवान सदाशिव ने देवी दुर्गा के संवाद को सुनकर अपने वह मांग पर अमृत स्पर्श किया। इससे पुरुष उत्पत्ति हुई, जिसके तहत से पूरा ब्रह्मांड प्रकाश में हो गया था। शक्ति के प्रताप से विष्णु जी का आविर्भाव हुआ। वे अद्वितीय थे, कमल जैसे नयन, चतुर्भुजी और कौस्तुभ मणि से सुशोभित, सर्वत्र व्यापक होने के कारण उनका नाम विष्णु पुराण कथा के अनुसार भगवान शंकर ने कहा कि लोगों को सुख देने के लिए ही मैंने तुमको अर्पण किया है। कार्य साधना के लिए तुम करो, परंतु शंख आपके दर्शन नहीं हुए। फिर उन्होंने तप किया, उनके शरीर से तमाम जल की धारा बह निकली, हर तरफ पानी ही पानी हो गया। और तब उनका नाम नारायण रखा और उन्हीं से सब तत्वों की उत्पत्ति हुई। कथा अनुसार सबसे पहले प्रकृति की उत्पत्ति हुई, फिर तीन मार्ग की हुई, सतरज और तम, उसके बाद शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध की उत्पत्ति हुई और फिर पंचभूत की उत्पत्ति हुई। अब बात करते हैं विष्णु पुराण की। विष्णु पुराण के अनुसार भगवान विष्णु निराकार परब्रह्म है, जिनको वेदों में ईश्वर कहा है। चतुर्भुज विष्णु को सबसे निकटतम मूर्ति एवं मूर्त ब्रह्मा कहा गया है।
भगवान विष्णु को सर्वाधिक भागवत एवं विष्णु पुराण में वर्णन है और सभी प्राणों में भागवत पुराण को सर्वाधिक मान्य माना गया है, जिसके कारण भगवान विष्णु का महत्वपूर्ण अन्य वेदों की तुलना में अधिक हो जाता है। गीता के अध्याय ग्यारह में विश्व स्वरूप विराट स्वरूप के अध्यक्ष चनरबीज स्वरूप के दर्शन देना यह सिन्ह करता है। परमेश्वर का चतुर्भुज स्वरूप सुगम है। ऋग्वेद एवं अन्य भागों में भी अनेकों सूख विष्णु को समर्पित है, जिसको विष्णु सूख भी कहा गया है। ऋग्वेद में सर्वप्रथम स्वतंत्र रूप से भगवान विष्णु के मंडल एक से वर्णन आया है, जिसमें भगवान विष्णु के वामन अवतार के तीन पक्ष से तीन लोग मापने का वर्णन है। अन्य रिंग वैदिक युग में भगवान विष्णु के वर्णन है, जिसमें भगवान विष्णु को इनसे मित्र एवं वृद्ध के वध हेतु इंद्र की सहायता करना वर्णित है, जिसे तेरे देश में भगवान विष्णु के महत्व समझ आती है। हिंदू धर्म के आधारभूत ग्रंथों में बहुमान्य पुराण अनुसार विष्णु परमेश्वर के तीन मुख्य रूपों में से एक रूप है। पुराणों में त्रिमूर्ति विष्णु को विष या फिर जगत का पालनहार कहा गया है। त्रिमूर्ति का नियमित रूप मान और शिव को माना जाता है। ब्रह्मा जी को जहां विश्व का सृजन करने वाला माना जाता है, वह महादेव को संहारक माना गया है। मुनक्का से विष्णु और शिव तथा धर्म भी एक ही है। यह मान्यता भी बहुत स्वीकृत रही है। न्याय को प्रेस रहे अन्याय के विनाश तथा जीव की परिस्थिति के अनुसार उचित मार्ग रहने के निर्देश हेतु विभिन्न रूप में अवतार ग्रहण करने वाले के रूप में भगवान विष्णु माने जाते हैं। ऋग्वेद तथा ब्राह्मणों में उपलब्ध संकेतों को पुराणों में प्रयाग परिवर्तन हुआ। कथात्मक भी, विवरणात्मक भी और व्याख्यात्मक क्षीण पुराणों में इस जगत के मूल में वर्तमान नित्य अजन्मा अक्षय अव्यय एक रह सकता है। अवशेष बल पर हमको ही वैष्णो की संज्ञा दी है। वह प्रकृति से भी श्रेष्ठ है। अंतरात्मा में अवस्थित परमात्मा परम श्रेष्ठ तथा रूप वर्ण आदि निर्देशों तथा विशेषणों से रहित विवेचन वृद्धि परिणाम क्षय और नष्ट इन विकारों से रहित सर्वत्र व्याप्त है और समस्त विश्व का निवास है, इसलिए विद्वान उन्हें वासुदेव कहते हैं। जिस समय दिन रात आकाश पृथ्वी वो अंधकार प्रकाश तथा इनके अतिरिक्त कुछ भी नहीं था, उस समय एक माह शहरी प्रधान पुरुष परंपरा विद्यमान थे, जो कि इन इंद्रियों और बुद्धि के विषय नहीं है। सृष्टि के आरंभ में ब्रह्मा जी को विष्णु जी ने जो मूल ज्ञानस्वरूप चतुश्लोकी भागवत सुनाया था, उसमें भी यही भाव व्यक्त हुआ है। सृष्टि के पूर्व केवल में ही था, मेरे अतिरिक्त न स्थल था और न उस सोच में दोनों का कारण। अज्ञान जहां यह ऋषि नहीं है, वह मैं ही हूं और इस सृष्टि के रूप में जो प्रतीत हो रहा है वह अभी मैं ही हूं और जो कुछ बचा रहेगा वह भी मैं ही हूं। इन संघर्षों से भगवान विष्णु के सर्वोच्चता तथा सर्वनियंता होने की भावना स्पष्ट परिलक्षित होती है। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगला वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।